नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। aryan khan drug case में शाहरुख खान की मुश्किलें कई गुना बढ़ चुकी हैं। शाहरुख खान को बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें, शाहरुख खान की मैनेजर Pooja Dadlani को NCB की विजिलेंस टीम ने समन भेज दिया है और अब Pooja Dadlani से भी पूछताछ होगी। शाहरुख खान के लिए बड़ा झटका इसलिए है क्योंकि उनके बेटे आर्यन खान इस पूरे ड्रग केस में फंसे हुए हैं। फिलहाल वो जमानत पर बाहर हैं, लेकिन उनकी मैनेजर Pooja Dadlani, जिनका नाम इस पूरे केस में बार-बार सामने आया है और यहां तक उन पर आरोप लगे हैं कि दरअसल आर्यन खान को बचाने के लिए Pooja Dadlani ने पैसों का ऑफर दिया था। 50 लाख रुपए की बात सामने आई है और इस पूरे एक्सटॉर्शन के मामले की जांच जो है वो Mumbai SIT भी कर रही है, लेकिन इसी के साथ-साथ NCB की विजिलेंस टीम भी इस पूरे मामले की जांच कर रही है। आपको बता दें, NCB की विजिलेंस टीम फिलहाल Mumbai में है और डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह की ओर से ये साफ तौर पर कहा गया है कि जांच को प्रभावित किसी भी तरीके से ना किया जाए और लगातार वो अपनी जांच पड़ताल कर रहे हैं। जो नाम प्रभाकर सैल के इस हलफनामे में सामने आए हैं, जिसमें उन्होंने वसूली के गंभीर आरोप न सिर्फ किरण गोसावी जो कि NCB के गवाह हैं, इसके अलावा सैम डिसूजा और Sameer wankhede जो कि NCB के Zonal Director हैं, उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उसकी जांच फिलहाल NCB की ये विजिलेंस टीम कर रही है, जिसने Pooja Dadlani को समन भेज दिया है। तो शाहरुख खान की मुश्किलें भी बढ़ सकती हैं, शाहरुख खान से भी इस पूरे मामले में पूछताछ हो सकती है और माना जा रहा है कि अगर ये आरोप सही साबित होते हैं तो जाहिर तौर पर शाहरुख खान भी सिकंजे में फंस सकते हैं, उन्हें भी अरेस्ट किया जा सकता है। इसमें कोई संदेह नहीं है क्योंकि पूरा मामला अगर ये पैसों के लेन देन से जुड़ा है, अगर आर्यन खान को बचाने के लिए आ, ये गवाहों को प्रभावित किया गया, गवाहों से ये डील की गई Pooja Dadlani की ओर से, तो शायद मुश्किलें कई गुना जो हैं वो शाहरुख खान और उनकी मैनेजर Pooja Dadlani की भी बढ़ेंगी। ना सिर्फ NCB की विजिलेंस टीम ने Pooja Dadlani को ये समन भेजा है, बल्कि इसके अलावा आपको बता दें Mumbai SIT जो किरण गोसावी के एक्सटॉर्शन के मामले की जांच कर रही है, उन्होंने भी दरअसल Pooja Dadlani को समन भेजा है। पूछताछ के लिए Mumbai Police की SIT ने भी बुलाया है, लेकिन डडलानी ने तबीयत खराब होने का हवाला देते हुए Mumbai Police से और समय मांगा है, यानी वो आज पेश नहीं हो पाएगी, ये उनकी तरफ से कहा गया है।
आपको बता दें, लगातार अब aryan khan drug case में मुश्किलें शाहरुख खान एंड फैमिली की बढ़ रही हैं, क्योंकि एक तरफ NCB की जो SIT है उसका गठन हो चुका है। aryan khan drug case जो है वो अब SIT को सौंप दिया गया है। वो अब इस पूरे मामले की जांच कर रही है, जिसमें आर्यन खान को SIT की ओर से समन भेजा गया था, रविवार को पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन आर्यन खान ने स्वास्थ्य कारणों का हवाला दिया और वो पूछताछ के लिए NCB के दफ्तर में नहीं पहुंचे। यानी किस तरीके से जांच में सहयोग नहीं किया जा रहा है, लगातार जांच को प्रभावित करने का काम शाहरुख खान, Nawab Malik जैसे लोग कर रहे हैं। ये लगातार बड़े खुलासे हो रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें, शाहरुख खान की मैनेजर हैं Pooja Dadlani और बीते कई सालों से वो शाहरुख खान के साथ काम कर रही है और आर्यन खान को भी Mumbai में जब इस पूरे ड्रग केस में गिरफ्तार किया गया तो Pooja Dadlani ही वो शख्स थी जो बार बार कोर्ट पहुंची, NCB के दफ्तर में भी उन्हें देखा गया। यानी आर्यन खान के लिए वो हमेशा खड़ी रही। लेकिन उसको लेकर प्रभाकर सेल, जिन्होंने एक हलफनामा जारी किया था, जो कि किरण गोसावी NCB के गवाह उनके बॉडीगार्ड हैं, अपने हलफनामे में उनकी तरफ से ये कहा गया था कि किरण गोसावी और एक सैम डिसूजा का जिक्र उन्होंने किया कि दरअसल इन्होंने Pooja Dadlani से मुलाकात की थी। हलफनामे में एक्टर शाहरुख खान की मैनेजर Pooja Dadlani की मर्सिडीज कार का भी जिक्र उनकी तरफ से किया गया था। तीन अक्टूबर को ये मुलाकात हुई है। पैसों का बैग Pooja Dadlani की ओर से किरण गोसावी को दिया गया है, ये भी बड़ा खुलासा उनकी तरफ से किया गया था। उसकी सीसीटीवी फुटेज कुछ समय पहले ही Mumbai Police को लोअर परेल से मिली थी, ये भी इस पूरे मामले में खुलासा हो चुका है। और Mumbai Police ने इस बात की पुष्टि की थी कि दरअसल Pooja Dadlani की कार वहां देखी गई है, लेकिन फुटेज में जो महिला दिखाई दे रही है वो Pooja Dadlani ही है। इस बात को लेकर पुलिस की ओर से कोई पुष्टि नहीं की गई थी, लेकिन अब इस पूरे मामले की जांच Mumbai Police की SIT और साथ ही NCB की विजिलेंस टीम कर रही है। आपको बता दें, NCB की विजिलेंस टीम फिलहाल Mumbai में है और लगातार वो छानबीन कर रही है। तमाम जो नाम सामने आए हैं, फिर चाहे वो प्रभाकर सेल हो, सैम डिसूजा हो या फिर किरण गोसावी हो, उनके बयान दर्ज कर रही है। प्रभाकर सेल ये तमाम आरोप लगाने के बाद फिलहाल फरार हैं, लेकिन इसी बीच आपको बता दें, सैम डिसूजा सामने आए और उन्होंने एक इंटरव्यू में ये बड़ा दावा किया कि दरअसल ये मोटी रकम थी पचास लाख रुपए की आर्यन खान को बचाने के लिए, जो Pooja Dadlani की ओर से इस केस में गवाह किरण गोसावी को सौंपी गई थी। लेकिन सैम ने ये भी साथ साथ बताया कि किरण गोसावी एक धोखेबाज है, तो ये रकम वापस पूजा को लौटा दी गई, यानी ये रकम उन तक नहीं पहुंची, ये उन्होंने अपनी तरफ से इस बात का खुलासा किया है। लेकिन रकम कहां पहुंची और किस तरीके से जो Sameer wankhede पर आरोप लगाए जा रहे हैं वो दरअसल आरोप झूठे हैं, इसका खुलासा Pooja Dadlani से पूछताछ में ही हो पाएगा। और अब यही वजह है कि जब NCB की विजिलेंस टीम ने Pooja Dadlani को समन भेजा है तो उनसे तमाम सवालों के जवाब जाने जाएंगे कि आखिर किरण गोसावी और सैम डिसूजा को कितना पैसा सौंपा गया, क्या ये जो रकम है उनकी तरफ से दी गई aryan khan को बचाने के लिए। अगर ऐसा है तो Pooja Dadlani, Shah Rukh Khan और उनके बेटे aryan khan की मुश्किलें कहीं ज्यादा बढ़ती नजर आएंगी और हो सकता है कि Shah Rukh Khan को भी इस पूरे मामले में अरेस्ट कर लिया जाए। लेकिन इस बीच NCB के नेता Nawab Malik जो aryan khan को बचाने के लिए लगातार तमाम हथकंडे अपना रहे थे, Sameer wankhede जैसे ईमानदार ऑफिसर पर उन्होंने तमाम सवाल उठाए, लेकिन अब चूंकि सैम डिसूजा की ओर से एक इंटरव्यू में ये बड़ा दावा किया गया है कि Pooja Dadlani की ओर से 50 लाख रुपए जो हैं वो aryan khan को बचाने के लिए किरण गोसावी को सौंपे गए थे। हालांकि प्रभाकर सैल ने जिन रुपयों का जिक्र किया वो 48 लाख रुपए थे, लेकिन अब सैम डिसूजा 50 लाख रुपए का दावा कर रहे हैं। आखिर सच्चाई क्या है ये Pooja Dadlani ही बयां कर पाएगी, लेकिन Nawab Malik अब खुलकर एक बार फिर Shah Rukh Khan के समर्थन में आ गए हैं। उन्होंने कहा है कि दरअसल जिस तरीके की ये खबर सामने आई है, Pooja Dadlani ने KP गोसावी को 50 लाख रुपए जबरन वसूली के लिए दिए थे, उसके बाद Shah Rukh Khan को दरअसल धमकी मिल रही है। दावा ये भी Nawab Malik की ओर से किया गया कि Shah Rukh Khan को चेतावनी दी गई है कि दरअसल उनके बेटे को क्रूज ड्रग बस्ट केस में आ, जेल भेजा जाएगा। और मलिक ने यह भी कहा है कि इस बात के पर्याप्त सबूत हैं कि Pooja Dadlani ने aryan khan को रिहा करने की 18 करोड़ रुपए की पेशकश के तहत बिचौलियों को 50 लाख रुपए का भुगतान किया था। Shah Rukh Khan को डराने की कोशिश की गई, जब से उसने 50 लाख रुपए दिए वह भी आरोपी बन गया। यानी बचाव किस तरीके से खुलकर Nawab Malik कर रहे हैं, लेकिन ये सवाल अब पूछा जाएगा कि आखिर Pooja Dadlani ने aryan khan को बचाने के लिए ये रकम क्यों NCB के गवाह KP गोस्वामी को दी थी, और KP गोस्वामी भी जब शिकंजे में आएंगे तो इस पूरे जो कहीं ना कहीं ये script Nawab Malik and gang की ओर से Sameer wankhede को फंसाने के लिए लिखी गई है, उसका पूरा पर्दाफाश होकर रहेगा। और इसी का इंतजार लगातार किया जा रहा है कि आखिर ये पूरा मामला जो कि Sameer wankhede जैसे ईमानदार ऑफिसर को घेरा जा रहा है, उन पर 8 करोड़ रुपए की वसूली का आरोप लगाया जा रहा है कि aryan khan को बचाने के लिए, छुड़ाने के लिए Sameer wankhede तक 8 करोड़ रुपए जाने थे, लेकिन इन आरोपों में कितनी सच्चाई है ये अब NCB की विजिलेंस टीम ही इसका खुलासा करेगी। आपको बता दें, NCB की विजिलेंस टीम ने Sameer wankhede से पूछताछ कर चुकी है और उन्हें एक तरीके से क्लीन चिट उनकी तरफ से दे दी गई थी। उन्हें साफ तौर पर कहा था कि Sameer wankhede पर जो आरोप लगाए गए हैं उसका एक भी सबूत जो है वो उन्हें हाथ नहीं लगा है। और इसके अलावा aryan khan drug case में भी NCB की जो कार्रवाई है, Sameer wankhede ने जो कार्रवाई की है वो बिल्कुल सही है। वो लगातार महाराष्ट्र में इस पूरे ड्रग नेक्सस को ध्वस्त करने में लगे हुए हैं और यहां तक भी खुलासा हो चुका है कि दरअसल ये सब कुछ Nawab Malik अपने दामाद समीर खान को बचाने के लिए इस तरीके से हथकंडे अपना रहे हैं, जहां वो ना NCB के Zonal Director Sameer wankhede को छोड़ रहे हैं और ना ही NCB पर भी लगातार उनकी तरफ से आरोप लगाए गए हैं। लेकिन फिलहाल शाहरुख खान की manager Pooja Dadlani को अब NCB की विजिलेंस टीम ने ये समन भेजा है, पूछताछ उनसे होगी। प्रभाकर सैल के दावों में कितनी सच्चाई है ये भी खुलासा होगा और Sameer wankhede पर जो आरोप लगाए गए हैं वो कितने झूठ हैं, कितने बेबुनियाद आरोप है, इसका खुलासा भी अब NCB की विजिलेंस टीम करेगी। चूंकि ज्ञानेश्वर सिंह जो कि डीडीजी हैं NCB की विजिलेंस टीम के, वो अब एक्शन में हैं। उन्होंने ये साफ तौर पर कह दिया है कि कोई भी इस जांच को प्रभावित करने की कोशिश ना करे, जिस तरीके से Nawab Malik लगातार कोशिश में लगे हुए हैं। लेकिन फिलहाल शाहरुख खान के लिए मुश्किलें कई गुना बढ़ चुकी हैं और हो सकता है कि इस पूरे मामले में NCB की विजिलेंस टीम और Mumbai SIT Shah Rukh Khan से भी पूछताछ करे। हो सकता है कि शाहरुख खान भी कल सलाखों के पीछे हों। फिलहाल आपके इस पूरे मामले में क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।